नमस्कार मित्रों, jnu रेनेसा ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बातचीत करेंगे हड़प्पा सभ्यता का राजनीतिक जीवन। तो हड़प्पा कालीन राजनीतिक जीवन कैसा रहा है, इसकी आज की क्लास में हम बात करेंगे। हड़प्पा कालीन राजनीतिक जीवन, हड़प्पा कालीन राजनीतिक जीवन। मित्रों, 20 लाख वर्ग किलोमीटर में फैली हुई हड़प्पा सभ्यता निरंतर 600 वर्षों तक जारी रही। और ये 600 वर्ष तो वो है जो निरंतर गतिमान के वर्ष है, तो निश्चित रूप से कोई उच्च स्तरीय केंद्रीय राजनीतिक व्यवस्था जरूर रही होगी, इसमें कोई दोहराए नहीं है। लेकिन हड़प्पाई सभ्यता का राजनीतिक जीवन कैसा रहा होगा, उसके स्वरूप के संदर्भ में विभिन्न विद्वानों में मतभेद रहा है। मतभेद इस पहलू को लेकर के रहा है कि आखिर यहाँ शासन करता कौन था। वहाँ पुरोहित वर्ग शासन करते थे या वहाँ कोई एक वणिक वर्ग के हाथ में वो शासन था, मध्यवर्गीय जनतंत्र था क्या, कहीं लोकतांत्रिक व्यवस्था तो नहीं थी। इन सब पहलुओं को लेकर के विद्वानों ने अपने अपने मत प्रस्तुत किए हैं, जिसमें हम बात करते हैं विविध मत। और सामान्यतः यहाँ से एक प्रश्न पूछ लेते हैं, कई बार परीक्षाओं में सवाल उठाए गए हैं, विद्वान कौन सा विद्वान है और किस राजनीतिक स्वरूप की बात करते हैं। तो मित्रों, यहाँ एक बेहद महत्वपूर्ण इतिहासकार है और वो है ए एल बॉसम। ए एल बॉसम का मानना है, ए एल बॉसम का मानना है कि यहाँ पुरोहित वर्ग का शासन था, यहाँ पुरोहित वर्ग का शासन था। और इस बात की पुष्टि पिगट महोदय भी करते हैं। पिगट महोदय का भी यही कहना है कि यहाँ पुरोहित वर्ग शासन करता था, पुरोहित वर्ग शासन करता था। तो एक तो दोनों विद्वानों के नाम ध्यान रखेंगे और आपको याद भी आ रहा होगा, पिछली क्लास में मैंने आपको बताया कि पिगट महोदय ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, जो कि चार सौ बयासी किलोमीटर के डिस्टेंस में दोनों उपस्थित हैं, तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को सिंधु सभ्यता की जुड़वा राजधानी कहने वाले भी ये पिगट महोदय ही है। अब ये पुरोहित वर्ग के शासन को लेकर के विद्वानों में भारी डिबेट रहा है। मित्रों, एक बात तो है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है, जो हड़प्पा सभ्यता है, उसकी समकालीन सभ्यता मेसोपोटामिया सभ्यता, जिसे हम इराक की सुमेरियन सभ्यता भी कहते हैं, क्योंकि मेसोपोटामिया का जो आधुनिक नाम है वो इराक है। तो इराक की सुमेरियन या कि मेसोपोटामिया सभ्यता में पुरोहित वर्ग द्वारा शासन होता था। इसके लक्षण, इसके प्रमाण मिलते हैं, क्योंकि वहां पर मंदिर होने के साक्ष्य भरपूर मात्रा में मिले हैं। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के किसी भी स्थल से मंदिर का साक्ष्य नहीं मिलता। इस बात से ये साबित होता है कि पुरोहित वर्ग का शासन मानना ये उचित नहीं है। मंदिरों के साक्ष्य नहीं मिलने से हड़प्पा सभ्यता में पुरोहित वर्ग का शासन मानना उचित नहीं है। हालांकि मैंने आपको ये बताया था कि हरियाणा का एक स्थल है हड़प्पा सभ्यता का बनावली। बनावली वही है जहाँ से मिट्टी का हल और उत्तम किस्म का जौ मिला है। उस बनावली में अग्नि वेदिकाएं मिली हैं और वहाँ अर्धवृत्ताकार ढांचा मिला है। उस अर्धवृत्ताकार ढांचे के आधार पर कुछ लोगों ने मंदिर होने की संभावना व्यक्त की है, लेकिन सामान्य रूप से विद्वान इस बात पर सहमत नहीं है और निष्कर्ष यही निकलता है कि हड़प्पा सभ्यता में मंदिर के साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं, और यदि मंदिर के साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं तो फिर ये बात खारिज हो जाती है कि यहाँ पुरोहित वर्ग का शासन था। ऐसा मानना उचित नहीं है। हालांकि ए एल बॉसन और पिगट महोदय का साफ मानना है कि यहाँ पुरोहित वर्ग का शासन था। ये पहलू आप ध्यान रखेंगे। और R S Sharma, R S Sharma जो कि मार्क्सवादी विचारधारा से साहित्य, मार्क्सवादी विचारधारा से इतिहास को विश्लेषित करते हैं, आर एस शर्मा ये कहते हैं कि भाई यहाँ पर वैश्य वर्ग या वणिक वर्ग द्वारा शासन था। ये आपसे पूछ सकते हैं, ध्यान रखेंगे। तो आर एस शर्मा आर एस शर्मा के अनुसार वैश्य वर्ग या कहें कि वणिक वर्ग द्वारा, वणिक वर्ग द्वारा शासन होता था। वणिक वर्ग द्वारा शासन होता था। ये कौन कहते हैं? ये कहते हैं आर एस शर्मा। और इस बात की संभावना ज़्यादा है। यदि तुलनात्मक रूप से आपसे कभी एक पक्ष पर आपकी राय जाने तो वणिक वर्ग द्वारा शासन होता था, इस बात को मानना ज़्यादा उचित है, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता कृषि अधिशेष प्रणाली पर आधारित होती है। नगरों का विकास हो रहा था, व्यापार वाणिज्य भी उन्नत अवस्था में था और न केवल देशी बल्कि विदेश के स्तर पर व्यापार के साक्ष्य मिलते हैं। तो जो अभिजात वर्ग के लोग हैं वो व्यापारी वर्ग रहे होंगे और वहाँ से शासन केंद्रित होता होगा, इस बात की संभावना ज़्यादा बनती है। तो इस पहलू को ध्यान रखेंगे। और इसके बाद आगे देखिए आप, यहाँ कुछ कथन लिखे हुए हैं। हंटर महोदय का क्या कहना है कि यहाँ की शासन पद्धति, यहाँ की सिंधु घाटी सभ्यता की जो शासन पद्धति है वह जनतांत्रिक पद्धति से चलती थी। ये मानने वाले हैं हंटर महोदय, इनका कथन आप नोट कर लेंगे। और अर्नेस्ट मैके का कहना है कि हड़प्पा सभ्यता में जनप्रतिनिधि का शासन था, ये इनका कहना है। और व्हीलर महोदय मध्यवर्गीय जनतंत्र की बात करते हैं। इस प्रकार मित्रों, हंटर और मैके, इनका क्या कहना है? हंटर और मैके लोकतांत्रिक शासन की बात करते हैं। नोट बना के लिख लेंगे कि हंटर और मैके लोकतांत्रिक शासन की बात करते हैं। तो हंटर और मैके महोदय ये लोकतांत्रिक शासन पद्धति की बात करते हैं। व्हीलर के बारे में अलग से ही आप ध्यान रखेंगे, ये मध्यवर्गीय जनतंत्र की बात करते हैं। और पुरोहित वर्ग के शासन की बात कौन करते हैं? तो ए एल बॉशम और पिगट महोदय। और पिगट महोदय को ये भी ध्यान रखेंगे कि सिंधु सभ्यता की जुड़वा राजधानियाँ हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को इन्होंने बताया है।
और तो ये पिगट महोदय का ये भी कथन आपने पहले नोट कर लिया है वैसे कि सिंधु सभ्यता एक विस्तृत साम्राज्य के रूप में था, जिसकी जुड़वा राजधानियाँ थी हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। और शासन के बारे में बात करें तो पिगट जो है वो कौन से शासन की बात करते हैं, राजनीतिक जीवन में किस पहलू की बात करते हैं कि यहाँ पुरोहित वर्ग का शासन होता होगा। और ये जो व्हीलर हैं, व्हीलर का रेफरेंस आप ध्यान रखेंगे, ये मध्यवर्गीय जनतंत्र की बात करते हैं। अर्नेस्ट मैके आप देख रहे हैं, जनप्रतिनिधि का शासन था। इस प्रकार प्रतिनिधि जनतंत्र की बात करते हैं अर्नेस्ट मैके, प्रतिनिधि जनतंत्र की बात अर्नेस्ट मैके यहाँ कह रहे हैं कि हड़प्पा सभ्यता में जनप्रतिनिधि का शासन था। और दोनों की शब्दावली में बारीक अंतर भी आप देख रहे हैं। हंटर जनतांत्रिक पद्धति और अर्नेस्ट मैके जनप्रतिनिधि शासन। इस शब्दावली का विशेष ध्यान रखेंगे, हालाँकि दोनों ही शब्दावली लोकतांत्रिक शासन की तरफ जा रही है। तो मित्रों, ये हड़प्पा सभ्यता के राजनीतिक जीवन से जुड़े हुए महत्वपूर्ण पहलू है। और आज की हम इसी छोटी सी क्लास में हमने आपको बताया कि इस प्रकार से टुकड़ों में चीज़ों को पढ़ना है। अगली क्लास में हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता का सामाजिक जीवन। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।